सपने में मरे हुए लोग बार बार दिखते हैं तो वे ये संकेत देते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। दोस्तों, क्या आपको कभी ऐसे सपने आते हैं जिनमें आपको ऐसे लोग दिखाई देते हैं जिनकी मृत्यु पहले ही हो चुकी हो, या किसी ऐसे व्यक्ति का सपना आता हो जो आपका कोई रिश्तेदार या पूर्वज हो और जो अब इस दुनिया में ना हो? अगर आपको भी ऐसे सपने आते हैं तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। आज हम आपको बताने जा रहे हैं स्वप्न शास्त्र में बताए गए कुछ ऐसे रहस्य जो आपने इससे पहले कभी भी नहीं सुने होंगे। जी हाँ, स्वप्न शास्त्र एक प्राचीन हिंदू धर्म ग्रंथ है जिसकी रचना कई महान ऋषि मुनियों ने कई वर्षों तक योग अभ्यास करके की है। स्वप्न शास्त्र में कई प्रकार के सपनों का वर्णन मिलता है और इन सपनों का मनुष्य के वास्तविक जीवन से क्या संबंध होता है, इसके विषय में बृहत जानकारी मिलती है। भले ही विज्ञान चाहे कितनी भी तरक्की क्यों न कर ले, लेकिन विज्ञान आज तक ये समझने में नाकाम है कि आखिर इन सपनों का मनुष्य के वास्तविक जीवन से क्या संबंध होता है, क्योंकि कई बार ऐसा देखा गया है मनुष्य जो सपने में देखते हैं वो कभी-कभार सच हो जाता है। सपने में वे कभी कोई घटना देख लेते हैं और फिर वास्तविक जीवन में भी उनके साथ वैसा ही होने लगता है। क्या आपके साथ भी ऐसा कुछ हुआ है? क्या आपका भी कोई सपना सच हुआ है? तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वैसे आपको बता दें कि स्वप्न शास्त्र के अनुसार सपने में जानवरों को देखना या फिर पंच तत्वों को देखना, जैसे जल, वायु, अग्नि, आकाश और धरती, इनके साथ ही सपने में ईश्वर का दिखाई देना, इन सभी का हमारे वास्तविक जीवन से एक तरह का संबंध होता है। स्वप्न शास्त्र यह भी बताता है कि सपने में मरे हुए लोगों का दिखना भी कोई संयोग नहीं होता। जब कोई मृत परिजन सपने में आते हैं तो फिर वे हमें किसी न किसी प्रकार का संकेत या फिर कोई संदेश देने के लिए आते हैं।
आज हम आपको बताएंगे कि आखिर सपने में मृत परिजन बार-बार क्यों आते हैं। लेकिन इससे पहले दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें ताकि ऐसे ही जानकारी वाले वीडियो आप देख सके। साथ ही वीडियो को लाइक कर दे, क्योंकि बाद में आप भूल जाते हैं। स्वप्न शास्त्र के अनुसार अगर आप मरे हुए लोगों को देखते हैं अपने स्वप्न में, तो वो आपको किसी संकट या आने वाली मुश्किल परिस्थितियों के बारे में आपको आगाह कर रहे हैं। अगर सपने में मृत परिजन या फिर कोई आपका प्रिय व्यक्ति आता है तो वो आपके जीवन में कोई सकारात्मक बदलाव लाने के लिए कोई संकेत देता है या फिर आने वाली परेशानी से आपको पहले ही अवगत कर देना चाहता है। अगर किसी व्यक्ति की मृत्यु किसी बीमारी के कारण हुई है और अगर ऐसा व्यक्ति आपको सपने में स्वस्थ और तंदुरुस्त दिखाई देता है तो इसे शुभ संकेत माना गया है। इसका अर्थ ये है कि उस व्यक्ति ने कई और जन्म ले लिया है और वो आपको ये बताने के लिए आया है कि अब आप उनके विषय में शोक करना छोड़ दे और अपने जीवन में खुश रहे। अगर कोई मृत परिजन स्वस्थ होते हुए भी किसी आकस्मिक कारण से मर जाता है और वह आपको सपने में बीमार दिखाई देता है तो इसका अर्थ ये है कि वो आपसे कुछ चाहते हैं, उनकी कोई इच्छा अधूरी रह गई है और वो आपसे उस इच्छा को पूर्ण करने की कामना करने आए हैं। अगर ऐसा कोई व्यक्ति बार-बार आपके सपने में आता है तो आपको उसकी बात ध्यान से सुननी चाहिए और फिर जिस ओर वो इशारा करे उस पर गौर करना चाहिए। सपने में किसी जीवंत इंसान की मृत्यु दिखाई देना अच्छा संकेत माना गया है। स्वप्न शास्त्र के अनुसार ऐसा स्वप्न देखने से उस व्यक्ति की आयु में वृद्धि होने के संकेत है। अगर कोई मृत परिजन आपके सपने में आता है और आपसे कोई बात नहीं करता, बस मौन ही खड़ा रहता है, तो इसका अर्थ यह है कि वो आपको किसी गलत कार्य करने से रोक रहा है या फिर आप जीवन में कोई गलत निर्णय लेने जा रहे हैं जो आपको नहीं लेना चाहिए।
अगर सपने में कोई मृत परिजन आपको आशीर्वाद देता है तो ये शुभ संकेत माना गया है। इसका अर्थ ये है कि आपको आपके कार्य में सफलता जरूर मिलने वाली है। अगर मृत व्यक्ति सपने में उदास दिखाई दे तो वो आपके किसी कार्य से नाराज है। अगर मृत व्यक्ति सपने में निर्वस्त्र, बिना जूते चप्पल के या फिर भूखा दिखाई दे तो इसका मतलब यह है कि वो आपसे इन चीजों की इच्छा जता रहा है। इसके लिए आप किसी मंदिर में जाकर या ब्राह्मणों को इन चीजों का दान कर दे। अगर मृत व्यक्ति आपको सपने में चमकता हुआ दिखाई दे या फिर दूर आकाश में दिखाई दे तो इसका अर्थ यह है कि उसको मोक्ष की प्राप्ति हो चुकी है और वो आपको अंतिम दर्शन देने के लिए आए हैं। तो दोस्तों, ये थे कुछ सपनों से जुड़े रहस्य। क्या आपको भी सपने में मरे हुए लोग दिखाई देते हैं? तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अगर ये जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ऐसे ही जानकारी वाले वीडियो आप देख सके। धन्यवाद।